बहन ऐसी ही होती हैं। रक्षा मेरी बहन ने मेरे लिए जो किया, मैं उसके लिए अपने आँसू नहीं रोक पाया। मुझे अपने आप से नफरत हो रही थी। मेरी बड़ी बहन की शादी एक ही शहर में हुई थी, लेकिन वह ज़्यादा नहीं आती थी। बच्चों की छुट्टियों में या कभी त्योहार में आती थी। मैं अपनी बहन को ज़्यादा पसंद नहीं करता था, ना मैंने कभी उसका हाल चाल जानने की कोशिश की कि वह किस तरह रह रही है, उसे कोई परेशानी तो नहीं है। और जब वह कभी कभार आती थी और जब जाती थी तो माँ उसे ढेर सारा सामान बाँध के दिया करती थी, अचार, पापड़, चावल। लेकिन मेरी पत्नी को यह अच्छा नहीं लगता था। इस गर्मी की छुट्टियों में आई तो माँ ने उसे जाती टाइम सामान देने लगी तो मेरी पत्नी ने देखा और मुझसे शिकायत करने आई कि देखो तुम्हारी माँ तुम्हारी सारी कमाई तुम्हारी बहन पर लुटा रही है, तुम्हारी बहन तो यहाँ लेने ही आती है। तो मुझे भी माँ पर बहुत गुस्सा आया और मैं उठकर माँ के पास गया और मैंने माँ से बोला, तुम दीदी को इतना क्यों देती हो, क्या उसके यहाँ कुछ नहीं है? तो मेरी सारी कमाई बस यहीं लुटा दो। मेरी और माँ की बातें मेरी बहन ने सुन ली। मुझे पता था उसे बहुत दुख हुआ होगा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। वह मेरे कमरे में आई और बोली, भैया रिक्शा ला दोगे, मुझे जाना है। मैंने ऊपरी मन से कहा, रुक जाओ, लेकिन उसने कहा, अब बच्चों के स्कूल खुल गए हैं भैया, अब मैं फिर आऊँगी, और वह चली गई। वह सोचने लगा, पिताजी के मरने के बाद जब हमारा बंटवारा हुआ था, हम दोनों भाइयों ने बंटवारा कर लिया था और अपनी बहन को कुछ नहीं नहीं दिया था। मेरी माँ ने कहा भी था, लेकिन उसे चुप करवा दिया था। और फिर मेरी बहन ने भी तो मना ही कर दिया था कि भैया मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस हर रक्षाबंधन पर राखी बंधवा लिया करो। बहन के साथ जैसा व्यवहार किया, शायद हम दोनों को उसका फल मिल रहा था। मेरे भाई का सारा कारोबार बर्बाद हो गया, वह अब मजदूरी करने लगा और यहाँ मेरे बेटे को बड़ी बीमारी हो गई और उसके इलाज में लाखों रुपए लग गए। आज हमारे पास खाने तक को रुपए नहीं बचे थे। आज रक्षाबंधन था और घर पर राशन भी नहीं। मैं कमरे में अकेला बैठा सोच में डूबा था, तभी मेरी बहन आ गई। उसे देखते ही मेरी पत्नी ने कहा, आ गई भिखारी।
उसे देखकर मुझे भी गुस्सा आ गया क्योंकि मेरे पास उसे देने के लिए कुछ नहीं था। वह अंदर आई, उसने मेरे बेटे को देखा और फिर मेरे पास आई और बोली, भैया कैसे हो? आज रक्षाबंधन है, आपको याद है? मैं आपको राखी बांधने आई हूँ। उसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे राखी बाँध दी और मुझे मिठाई खिला दी, लेकिन मेरी आँखों में आँसू थे। उसने मेरा हाथ चूमते हुए कहा, भैया तुम परेशान क्यों होते हो? अभी तुम्हारी बहन जिंदा है और अपने भैया पर एक आँच नहीं आने देगी। फिर उसने अपने पर्स से सोने के कंगन निकाले और मेरे हाथों में रख दिए और बोली, भैया आप मुझे हर रक्षाबंधन पर कुछ ना कुछ देते हो, तो क्या मैं आपको नहीं दे सकती हूँ? क्या बहनों की रक्षा करने का हक केवल भाई का होता है, हम बहनों का नहीं होता है? आज मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपने भैया के कुछ काम आई। तुम यह कंगन पकड़ो और घर में राशन ले आओ और बेटे का इलाज करवाओ। मैं अपनी बहन का मुँह देख रहा था कि मैं हमेशा अपनी बहन से नफरत ही की है। मैंने कभी उससे ये नहीं पूछा कि वह कैसे हाल में है, उसे कोई परेशानी तो नहीं है। लेकिन मेरी परेशानी देखी ना गई उससे और भाग कर चली आई। मेरी बहन ने कहा, भैया अब मैं जाती हूँ, तुम्हारे जीजा जी भी घर पर आ गए होंगे, लेकिन तुम यह बात किसी को मत बताना कि मैंने तुम्हारी मदद की है। आज पहली बार मैं अपनी बहन को बाहर तक छोड़ने गया। मैंने उसके पैरों में देखा तो वह टूटी चप्पल पहने थी और कपड़े भी तो पुराने ही पहने थे। मेरी आँखों से आँसू बह रहे थे। मुझे लग रहा था हम भाई कितने मतलबी होते हैं, अपनी बहनों का पल भर में ही बेगाना कर देते हैं और बहनें अपने भाइयों का जरा सा दुख भी नहीं देख सकती। हाथों में कंगन पकड़कर जोर जोर से रोने लगा। बहनें कभी नहीं मांगती, उन्हें जितना हाथ उठाकर दोगे उतना ही लेंगी। हम जब अपनी बहनों को देते हैं तो सिर्फ उनके हक का ही देते हैं। हमें यह कभी नहीं सोचना चाहिए कि बहनें मायके से कुछ लेने आई हैं। हर बहन महान होती है, वह निस्वार्थ अपने भाइयों से प्रेम करती है। यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ।